हमारी मूल भाषा यानी संस्कृत के वे शब्द जिन्हें हिंदी में बिना किसी बदलाव के प्रयोग किया जाता है, तत्सम शब्द कहलाते हैं। और आज हम इस वीडियो में आज का तत्सम शब्द के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को देखते रहें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आज का तत्सम शब्द या आज का तत्सम रूप क्या होता है। दोस्तों, आज का तत्सम शब्द या आज का तत्सम रूप अद्य ही होता है। आज का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, मानव के जीवन में तीन तरह के काल होते हैं, जिनको भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान काल के नाम से जाना जाता है। इस काल में भूतकाल का मतलब होता है वह समय जो बीत चुका है, और भविष्य काल का मतलब होता है जो समय आने वाला है, और इसी तरह से वर्तमान का मतलब होता है जो अभी समय चल रहा है, और यही आज होता है। यानी वर्तमान में जो हो रहा है, अभी जो समय है वह आज होता है। जो बीत चुका है वह आज नहीं है, बल्कि अभी इसी समय जो कुछ हो रहा है वह आज है। अद्य का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। वह समय जो अभी चल रहा है, जैसे अभी हमारा वर्तमान काल चल रहा है, तो यह समय अद्य होता है। अद्य का एक संस्कृत शब्द होता है और इसे हिंदी में आज के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा अद्य तत्सम शब्द होता है। इस तरह से आज का तत्सम शब्द अद्य होता है, जो अब तक आप जान गए हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको भविष्य में ऐसा ही ज्ञान मिलता रहे।